Hello everyone, welcome back to this fresh video. जैसे मैंने अभी वीडियो बनाया था तीन दिन पहले कि मैं कॉलेज का ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक बताने वाला हूँ ऑल ओवर उड़ीसा में जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं, बोथ प्राइवेट एंड गवर्नमेंट। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा टोटल उड़ीसा में 89 इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जो कि ओजेई काउंसलिंग के अंडर कंसिडर होते हैं, जहाँ पे आपको ओपनिंग रैंक, क्लोजिंग रैंक और seat type, category, quota, branch ये सभी कंसिडर होगा। तो मैंने उस वीडियो में बताया था कि जिस कॉलेज के बारे में सबसे ज़्यादा कमेंट्स आएंगे या फिर जिस कमेंट में सबसे ज़्यादा लाइक आएगा उस पर मैं पहले वीडियो बनाऊंगा और उसके कम जो होगा फिर वो अगला वीडियो बनेगा। ऐसे करके हम वीडियोस बनाएंगे। तो अभी हम पहला वीडियो जो बना रहे हैं ये है Silicon Institute of Technology Bhubaneswar के बारे में, क्योंकि इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा कमेंट आया था। आप भी जाके उस वीडियो में चेक कर सकते हैं। तो मैं स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, you can see my screen. तो यहाँ पे मैं आपको अगर चाहूँ तो एक रो यहाँ पे ऊपर ऐड कर दूँगा और इसको एक सेकंड के लिए मर्ज करके, ताकि आप बाद में जब लास्ट में स्क्रीनशॉट भी लेना चाहो तो ले सकते हो। Silicon Institute of Technology Bhubaneswar. So हम इस कॉलेज के बारे में सबसे पहले बात करेंगे। Let me make it bold. तो ब्रांच की बात करते हैं। यहाँ पे टोटल कितने ब्रांच हैं? चार ब्रांचेस यहाँ पे हैं। तो चार ब्रांच के लिए नाम बताना चाहूँगा, computer science and engineering C S C, electronics and electrical engineering, electric electrical and electronics engineering triple E, फिर electronics and communication engineering E C E, and last में है electronics and instrumentation engineering E I E. तो सबसे पहले मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ ब्रांच का, तो अच्छा रहेगा, सी एस सी। तो सी एस सी में जेई मेन के ज़रिए से अगर आप कंसिडर होते हो, एक सेकेंड, हाँ, जेई मेन के ज़रिए से अगर आप कंसिडर होते हो और कैटेगरी जनरल कैटेगरी है, ठीक है, S C S T O B C general ये सब होता है ना, तो ओ बी सी कंसिडर हो जाता है यार जनरल में, एस सी एस टी का अलग से रहता है। फिर tuition fee waiver ex serviceman, serviceman मतलब अगर कोई आर्म्ड फोर्सेस या बी एस एफ वगैरह में होते हैं तो उनका अलग से ओपनिंग और क्लोजिंग रहता है, स्टूडेंट का नहीं, पेरेंट अगर रहते हैं तो एक्स सर्विसमैन। फिर ग्रीन कार्ड एक अलग सा क्राइटेरिया है, सीट टाइप है, कैटेगरी। तो ग्रीन कार्ड में जितने भी स्टेट फंडेड गवर्नमेंट और टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस ऐसे जो होते हैं ना, तो वो सारे भी कंसिडर होते हैं, मतलब फाइव परसेंट थ्री परसेंट ऐसे इंस्टीट्यूट्स कंसिडर होते हैं। तो ग्रीन कार्ड आपका है या नहीं है वो आप कंसिडर कर सकते हो, देख सकते हो। तो अभी मैं यहाँ पे सीट टाइप की बात करूँ तो सबसे पहले मैं बात करूँगा जनरल कैटेगरी के बारे में, और जो सीट टाइप रहेगा जेंडर न्यूट्रल। जेंडर न्यूट्रल मतलब कुछ सीट्स ऐसे हैं जो कि ओनली फीमेल के लिए है, जो कि बॉयज़ लोग के लिए एप्लीकेबल नहीं है, ओनली फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। और जेंडर न्यूट्रल मतलब मेल फीमेल दोनों के लिए है। तो आगे वाले जो भी वीडियोस रहेंगे ना उड़ीसा के, आप कोई भी कॉलेज देखना चाहो, ये क्राइटेरिया, ये सीट टाइप को थोड़ा सा समझ लेना, बार बार फिर समझाना रिपीटेटिव हो जाएगा। तो it will be gender neutral. और इसका रैंक अगर मैं आपको बताऊं 45,000, मैं कॉमा दे के लिखता हूं तो ताकि आपको अच्छे से याद रहेगा। 45,395 ओपनिंग रैंक और क्लोजिंग रहे, रैंक रहेगा 1,54,817। This is the closing rank. तो ये जो है ना 2019 ओजेई के हिसाब से चलते आ रहा है। गवर्नमेंट ने अभी इसको अपडेट नहीं करा है, 2019, 20, 21, 22 और 23 अभी चल रहा है। तो आप वेबसाइट में जाके चेक करोगे, यही डॉक्यूमेंट, यही पीडीएफ मिलता है। आप पीडीएफ भी जाके चेक कर सकते हो या फिर मेरे वीडियो के जरिए से कॉलेज स्पेसिफिक समझ सकते हो कौन से कॉलेज का क्या ओपनिंग एंड क्लोजिंग है। तो मैं आपको समझा दूंगा दोनों में डिफरेंस क्या है। आप अगर स्टेट से हैं, उड़ीसा स्टेट से हैं तो क्या आपका रहेगा opening and closing rank, Odisha state से बाहर से हैं तो क्या ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक रहेगा, वो सभी के बारे में भी हम बात कर लेंगे। अपार्ट फ्रॉम that मैं ये बताना चाहता था कि यार जो परसेंटाइल की बात करते हैं तो परसेंटाइल आप लोग देख लेना क्योंकि वो वेरी होता है every year, percentile changes according to the full mark जो सिक्योर करता है उस हिसाब से, जो हाईएस्ट मार्क सिक्योर करता है। बट रैंक के हिसाब से आप अपना रैंक देख के प्रेडिक्ट कर सकते हो, रैंक प्रेडिक्टर बोलते हैं ना, तो कॉलेज आप प्रेडिक्ट कर सकते हो। परसेंटाइल से रैंक निकल के आता है और रैंक यूज होता है एडमिशन के लिए, because rank equals to seat. जितने सीट्स हैं उस हिसाब से तो रैंक कैलकुलेट करके हो जाएगा ना एंट्री। तो ये हो गया सीएससी के लिए। अब आगे सीएससी ब्रांच के लिए जो कोटा रहेगा, now it is not JEE Main, it is outside Odisha, ठीक है, आउटसाइड उड़ीसा कोटा रहेगा। कैटेगरी वही जनरल कैटेगरी और uh, जो सीट टाइप ये भी जेंडर न्यूट्रल। तो इसका अगर मैं ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक की बात करूं, 92,810 ओपनिंग से लेकर 1,82,697, this is the closing rank. यह आउटसाइड उड़ीसा स्टूडेंट्स के लिए है। अब आपको पता होगा कि यार अगर उड़ीसा स्टेट से हैं तो स्टेट प्रेफरेंस थोड़ा सा रहता है। तो स्टेट प्रेफरेंस मतलब अगर आपका रैंक थोड़ा पीछे भी आया है, मतलब ज़्यादा रैंक भी आया है तो भी आपका एडमिशन हो जाएगा। बट आउटसाइड उड़ीसा वालों का थोड़ा अच्छा रैंक होना पड़ेगा, कम रैंक होना पड़ेगा, तभी उनका एडमिशन हो पाएगा। वो आपको मैं लास्ट में बता दूंगा। सीएससी उड़ीसा स्टेट के जो होंगे और फिर कैटेगरी जनरल, जेंडर न्यूट्रल, उसका ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑब्वियसली 1 लाख से ज़्यादा ही होगा उसका ओपनिंग रैंक, वो मैं बता देता हूँ। ओपनिंग क्लोजिंग आपको पता होगा यार, क्योंकि ऑब्वियसली आप जेईई मेन दे रहे हो, कॉलेज एडमिशन सोच रहे हो, तो ओपनिंग क्लोजिंग रैंक उतना पता होना चाहिए।
तो third category JEE Main outside Orissa हो गया, अभी लिखेंगे हम उड़ीसा स्टेट। तो उड़ीसा स्टेट और कैटेगरी सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं एससी कैटेगरी, और एससी कैटेगरी में सबसे पहले जेंडर न्यूट्रल, जहाँ पे मेल एंड फीमेल बराबर इंपॉर्टेंस रहेगा, कोई यहाँ पे फेवर नहीं किया जा रहा है किसी एक जेंडर को। तो एससी कैटेगरी आपको पता है जो सीट रिजर्वेशन होता है एससी और एसटी के लिए, वो थोड़ा पीछे रैंक भी लाएंगे तो उनका एडमिशन हो जाता है। तो कितना रैंक, आप, अ, शॉक मत होना, ओके, four lakh twenty thousand three forty eight, yes it is true. Four lakh twenty thousand opening rank है और क्लोजिंग रैंक की बात करें दस लाख साठ हज़ार सात सौ चौवन, है ना, हिंदी ज़्यादा बोल दिया शायद, ten lakh sixty thousand five seventy four, sorry गलत हो गया, फाइव सेवेंटी फोर होना चाहिए, फाइव सेवेंटी फोर। तो this is the closing rank. इस रैंक के बीच में अगर आता है and you are from Odisha state, साथ में एससी कैटेगरी से हो तो एडमिशन हो जाएगा। तो रैंक के हिसाब से आप देख लो, C S C next C S C रहेगा, सी एस सी का उड़ीसा स्टेट और फिर कैटेगरी एससी, बट यहाँ पे अभी फीमेल के लिए रहेगा, ठीक है, फीमेल ओनली। अगर आप ओनली फीमेल कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हो या फिर गर्ल, तो इस कैटेगरी, कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे तो और पीछे ओपनिंग रैंक है five lakh twenty five thousand seven eighty three और क्लोजिंग रैंक रहेगा seven lakh thirty eight thousand four thirty six. This is the closing rank. पता चल गया। मैं यार धीरे धीरे आराम आराम से एक एक, अ, शीट को फिलअप करते जा रहा हूँ, एक एक वैल्यूज़ को, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो, आप बाद में समझ भी सकें और, अ, साथ में फ़ायदा भी उठा सकें यार अपने, अ, यूज़ केस के लिए। चलिए नेक्स्ट कैटेगरी हम बात करते हैं, ये भी उड़ीसा स्टेट से रहेगा, उड़ीसा स्टेट एससी हो गया हमारा दोनों। अभी एसटी की बात करते हैं, तो एसटी में भी सेम जेंडर न्यूट्रल और फीमेल की बात करेंगे तो जेंडर न्यूट्रल यहाँ पे फीमेल आ जाएगा, यहाँ पे एसटी आ जाएगा, यहाँ पे उड़ीसा स्टेट और यहाँ पे सीएससी, दोनों का एक बार में लिखता हूँ। तो जो जेंडर न्यूट्रल रहेगा उनका four lakh seventy eight thousand two eighty nine और क्लोजिंग रैंक रहेगा ten lakh twenty five thousand one eighty two, ठीक है। और फीमेल ओनली के लिए, for female only it is seven lakh thirty one thousand three fifty nine और क्लोजिंग रैंक भी सेम है seven lakh thirty one thousand three fifty nine, okay. तो ओपनिंग रैंक क्लोजिंग रैंक का मतलब क्या होता है कि यार उसी रैंक में मतलब अगर आपका है तो हो जाएगा, उससे कम होगा तो डेफिनेटली हो जाएगा ना, ये तो हाईएस्ट पीछे की बात करें। अभी सपोज फर्स्ट रैंक की बात करते हैं, फर्स्ट क्राइटेरिया की, JEE Main general gender neutral, तो उनका अगर 45,000 अभी रैंक दिखाया जा रहा है, अगर उसका 40,000 रैंक होगा, 30,000 रैंक होगा, क्या उसको मना किया जाएगा एडमिशन से? ऑब्वियसली नॉट। और वैसे भी कोई 30,000 रैंक लेके सिलिकॉन में क्यों पढ़ना चाहेगा? He will prefer some other better colleges, right? Okay, so this thing is clear. Odisha state ST हो गया। अब एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं, CSC computer science and engineering, state Odisha state, और कैटेगरी जो रहेगा this is ex serviceman, serviceman, और ये जेंडर न्यूट्रल पहले कैटेगरी। यहाँ पे two lakh eighty seven thousand seven thirty two, seven thirty two, this is the opening rank. And closing rank की बात करें four lakh thirty six thousand seven hundred eleven. Okay, this is the range. अब नेक्स्ट फीमेल स्टूडेंट्स की बात करेंगे, Orissa state ex serviceman female only. तो फीमेल ओनली में जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग है two lakh seventy three thousand, two lakh seventy three thousand nine one seven, और क्लोजिंग रैंक रहेगा same two lakh seventy three thousand nine one seven. Okay, मतलब एक सीट अवेलेबल होता है फीमेल लोगों के लिए, जो कि उड़ीसा स्टेट से एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से अप्लाई करना चाहिए। जेंडर न्यूट्रल में ज़्यादा रहता है, बट फीमेल ओनली जो स्पेसिफिक रहता है, this is only one seat, वो बताया जा रहा है। और uh, आगे बात करते हैं यार सीएससी उड़ीसा स्टेट की ही बात करेंगे, आउटसाइड उड़ीसा जहाँ पे होगा मैं लिख लूँगा। ग्रीन कार्ड, तो ग्रीन कार्ड की अभी बात कर रहे हैं। इसमें क्राइटेरिया पहले जेंडर न्यूट्रल, फिर फीमेल ओनली। तो ग्रीन कार्ड में ओपनिंग रैंक रहेगा two lakh seventy eight thousand, two lakh seventy eight thousand three one five, और closing rank four lakh seventy thousand seventy nine, zero seven nine. ठीक है, so that's for the green card. और फीमेल ओनली के लिए बात करें तो वहाँ पे आ, थोड़ा सा ज़्यादा सीट रहेगा उड़ीसा, हाँ two lakh ninety nine thousand three zero six. आपको जिस पोर्शन में चाहिए आप स्किप करके उस पोर्शन में जाके देख सकते हैं। Three lakh eighty seven thousand four sixty eight. Okay, this is the opening and closing rank. तो ग्रीन कार्ड मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, this is for Odisha state और सीएससी। और भी ब्रांच बाकी है, वेट करना उसके लिए। तो अभी उड़ीसा स्टेट जनरल कैटेगरी की बात करते हैं, जो मैं पहले बता रहा था कि यार आ, यहाँ पे देख लो दिस वैल्यू This is for outside Odisha general category. अब उड़ीसा का जनरल कैटेगरी हमें देखना पड़ेगा सीएससी के लिए। तो अगर आप उड़ीसा स्टेट से हैं और जनरल कैटेगरी से हैं, सबसे पहले जेंडर न्यूट्रल, फिर उसके बाद फीमेल ओनली इसका होगा ना, इसका भी फीमेल ओनली है। तो जेंडर न्यूट्रल कैटेगरी से अगर हम लोग बात करें तो जेंडर न्यूट्रल 1,16,439 is the rank. मैंने बोला था 1 लाख से ज़्यादा होगा। यहाँ पे देखो 92,810 बाहर वालों के लिए है और वही सेम सीट के लिए आपको 1,16,000 से ऊपर लाएंगे तो भी आपका एडमिशन हो जाएगा। अब यहाँ पे जनरल न्यूट्रल इसका क्लोजिंग रैंक बता देता हूँ। तो closing rank will be 3,19,344, this is the closing rank. समझ आ गया। अब फीमेल ओनली के लिए बात करते हैं तो female only Odisha state general के लिए 1,26,195 और यहाँ पे 3,07,112, this is the opening and closing rank. तो अगर कोई जनरल स्टूडेंट है उड़ीसा से और वो सीएससी सीट के लिए पूछ रहा है कि मेरा इतना परसेंटाइल है, इतना रैंक है, तो कितने में एडमिशन हो जाएगा? If your rank in is between this 1,16,000 to one lakh, uh, 3,19,000, तो आपका एडमिशन हो जाएगा in CSC branch. First round में नहीं होता, सेकंड राउंड में हो जाएगा, सेकंड में नहीं होता, थर्ड में हो जाएगा, तो किसी एक राउंड में हो ही जाएगा। अब बात करते हैं ईसी ब्रांच के लिए बात कर सकते हैं, हम इलेक्ट्रिकल के लिए बात कर लेते हैं पहले, ठीक है। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में शॉर्ट फॉर्म का जो फुल फॉर्म है वो बता दूंगा, बता तो दिया हूँ ऑलरेडी। तो ट्रिपल ई मैं लिख लेता हूँ। तो ट्रिपल ई सबसे पहले हम बात करेंगे उड़ीसा स्टेट के लिए, तो उसमें उतना वैरायटी नहीं होगा, फीमेल ओनली के लिए उतना ज़्यादा नहीं है, जेंडर न्यूट्रल है मोस्टली बाकी ब्रांचेस, बस ग्रीन कार्ड के लिए रहेगा। ओके, सीएससी का और एक हमारा था that is for tuition fee waiver. तो C S C T F W में लिख लेता हूँ। सीएससी का जो ट्यूशन फी वेवर रहता है, so tuition fee waiver is for Odisha state only, है ना। बाकी लोग बाहर के जो होते हैं स्टूडेंट्स वो लोग भी ट्यूशन फी वेव के लिए अप्लाई कर लेते हैं। वो कैसे होता है कि उनको थोड़ा सा दिखाना पड़ता है उड़ीसा में उनका कोई बिलोंगिंग्स है, कोई ज़मीन है या घर है, उनके कोई रिलेटिव है, तो वो दिखा के फिर ऐसे कर लेते हैं। थोड़ा सा सेटिंग स्कीम लगाना पड़ता है ट्यूशन फी वेवर के लिए, हो जाता है। तो अगर आप नहीं हैं, सेटिंग करना नहीं चाहते तो नॉर्मल देख लीजिए, उड़ीसा स्टेट से हैं तो category will be T F W, T F W tuition fee waiver, और ये जेंडर न्यूट्रल है। जेंडर न्यूट्रल में four lakh thirty two thousand, oh sorry, यहाँ पे 43,241 रैंक से लेकर आपको 1,80,000 nine zero two इसी के अंदर आना पड़ेगा। देन ओनली आप ट्यूशन फ़ी को वेव कर सकते हैं। ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक तो वेव हो जाता है जितना मैंने सुना है। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड अगर आपका ट्यूशन फ़ी है, ट्यूशन फ़ी में ही ओनली ये एप्लीकेबल होता है क्योंकि नाम ही है इसका ट्यूशन फ़ी वेवर। फिफ्टी परसेंट अगर वेव हो जाता है तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपको ट्यूशन फ़ी पड़ेगा एक साल का। तो चार साल का फीस भी वैसे आधा हो जाएगा। कैंटीन, खाना, हॉस्टल ये तो कॉमन है, सबके लिए सेम प्राइस ही रहेगा। तो forty three thousand two forty one से लेकर one lakh eighty thousand nine zero two. अब नेक्स्ट बात करते हैं ट्रिपल ई ब्रांच के लिए। So triple E branch will be first of all from Odisha state, और उड़ीसा स्टेट से जनरल कैटेगरी, जनरल कैटेगरी फिर जेंडर न्यूट्रल है ना। ओके, थोड़ा सा ऑर्डर यहाँ पे लगे, फीमेल ओनली के लिए पहले बताया जा रहा है उड़ीसा स्टेट से three lakh one thousand nine zero two और closing rank nine lakh ninety thousand zero three six. अब मुझे कोई बता रहा था कि आकाश सर तो बस सी एस सी को प्रेफर करते हैं, बाकी ब्रांच के लिए नहीं करते हैं। यार आप खुद देख लो ना, चलो फीमेल के लिए होगा, जब जनरल के लिए आएगा, जेंडर न्यूट्रल के लिए तब बता दूंगा। बट फिर भी अगर आप C S C Odisha state female का कंसिडर करो one lakh twenty six thousand, तो ज़्यादा मार्क्स लगिए चाहिए ना one lakh twenty six thousand के लिए। थ्री लाख तो थोड़ा पीछे रहता है। तो ब्रांच के डिमांड के हिसाब से मैं बता रहा था, बाकी छोड़ो। अभी बात करते हैं JEE Main के लिए। Odisha state triple E branch JEE Main, और यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए ओके ये तो हो गया जेंडर न्यूट्रल। ये JEE Main के लिए एप्लीकेबल है, जो JEE Main से कंसिडर करना चाहते हैं। One lakh thirty two thousand nine seventy six is the opening rank और four lakh twelve thousand forty six is the closing rank. कहीं पे अगर कोई मिस हो जाए, छूट जाए तो प्लीज़ यार माफ़ कर देना। इतना सारा नंबर्स है, इतना सारा डेटा है, तो सोच सकते हो कितना टाइम लगेगा। बाकी कॉलेज में जिसमें बहुत सारे ब्रांच है तब तो यार और ज़्यादा टाइम लग जाएगा, बट कोई बात नहीं, I will try to do it आराम आराम से। तो चलो कॉपी पेस्ट भी कर लूँगा अगर लेट हुआ तो, एक बार ट्राई करते हैं। Electrical and electronics engineering triple E के लिए करते हैं। यार मैं खींच लेता हूँ कुछ और दो तीन, अगर ज़रूरत नहीं पड़ा तो डिलीट कर लेंगे। तो JEE Main कैटेगरी तक हो गया, और JEE Main कैटेगरी के बाद अभी हम बात कर रहे हैं यहाँ पे आउटसाइड उड़ीसा, ठीक है, outside Odisha general gender neutral, outside Odisha general gender neutral. तो इसका क्या रैंक है वो मैं आपको बता देता हूँ। It is two lakh thirty six thousand. मैं यहाँ पे अगर पेस्ट करने की कोशिश करूँ, अरे वाह पेस्ट भी हो जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। Two lakh thirty six thousand nine thirty five is the opening rank, और क्लोजिंग भी मैं टाइप नहीं करूँगा, आपसे पेस्ट कर दूंगा, that will be better.
तो seven lakh twenty seven thousand is the closing rank. This is for outside Odisha. यहाँ पे देखो आउटसाइड उड़ीसा के लिए 92,000 से लेकर वन लाख एटी टू तक, ये टू लाख थर्टी सिक्स से लेकर सेवन लाख ट्वेंटी सेवन तक, ठीक है। तो रैंक पीछे आता है वही लोग दूसरे ब्रांच प्रेफर करते हैं। सीएससी करना है तो फिर ज़्यादा रैंक लाना ही पड़ेगा। ओके, अब नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं, उड़ीसा स्टेट और ग्रीन कार्ड। मैं लिख लेता हूँ पहले उड़ीसा स्टेट ग्रीन कार्ड, और ग्रीन कार्ड में सबसे पहले इन्होंने दे रखा है जेंडर न्यूट्रल, है ना। एक second, green card gender neutral, इसमें कोई फीमेल ओनली है नहीं। और फिर नेक्स्ट कैटेगरी में लिख लेता हूँ, फिर रैंक लिख लूँगा, समझा दूंगा आपको, tension not. Odisha state green card gender neutral हो गया। फिर उड़ीसा स्टेट जनरल, यहाँ पे मैं बॉयज़ लोग की बात कर रहा था, सीएससी के साथ कंपेयर करूँगा मैं। उड़ीसा स्टेट जनरल और जेंडर न्यूट्रल, ठीक है, सीएससी के साथ comparison coming soon in one minute. तो ग्रीन कार्ड वालों के लिए ओपनिंग रैंक क्या है for Odisha state, this is the opening rank seven lakh one fifty six and closing rank will be this much, eight lakh, हाँ eight lakh thirty seven thousand six zero eight. Okay, I hope ये विजिबल हो रहा है। एक सेकेंड, ओके थोड़ा सा स्क्रॉल करना पड़ सकता है तो मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ। एंड ओपनिंग क्लोजिंग तो ये पता है, हेडिंग तो आपको पता ही है ना, तो ऐसे अगर मैं चाहूँ भी तो ये दोनों को वो बाद में देख लेंगे ना, जो ऐसे होल्ड होकर रहता है, मुझे याद नहीं आ रहा वो कैसे होता है। मे बी नेक्स्ट वीडियो में हम उसको कर लें, फिल्टर या सॉर्ट करके। लेट मी ट्राई, नहीं होता है, छोड़ो, वो गूगल शीट पे मैं कर देता था आसानी से। खैर, now we are talking about general category. तो जनरल कैटेगरी में आपको रैंक बताता हूँ। This is the rank two lakh ninety one thousand और ये सेवन सिक्सटी नाइन से लेकर यहाँ पे one lakh, sorry not one lakh, it is ten lakh seventy nine thousand, ग्यारह लाख के आसपास। ओ माय गॉड। नेक्स्ट होगा हमारा T F W, T F W तो इसका ज़रूरत नहीं है। टी एफ डब्ल्यू भी उड़ीसा स्टेट के लिए होगा। ये जनरल कैटेगरी, यहाँ पे एस सी एस टी ऐसा कोई भेदभाव नहीं है। सी एस सी का कंपटीशन ज़्यादा होता है ना, तो इसीलिए थोड़ा सा भेदभाव आ जाता है कि यार T F W, T F W हो गया, इसमें भी तो अच्छा टी एफ डब्ल्यू नहीं, sorry sorry sorry, this is not general, this is T F W and this is gender neutral. Tuition fee waiver gender neutral, Opening rank, opening rank की बात करें, it is two lakh sixty two thousand four zero two और closing rank four lakh thirty six thousand one ninety two. This is the closing rank. अब मैं कंपैरिजन कर रहा था ना, सो कंपैरिजन किस किस चीज़ का होगा देखो, C C, gender neutral, general, हाँ ये दो वैल्यूज़ मैं इसको कर देता हूँ रेड से हाईलाइट, और ये दो वैल्यूज़ दीज टू, अरे रेड नहीं करना था, रेड फिल करना था। ओके तो देख लो यार, सी एस सी का उड़ीसा स्टेट वालों के लिए opening closing rank is one lakh sixty two thousand, one lakh sixteen thousand, और ट्रिपल ए का जेंडर न्यूट्रल के लिए टू लाख नाइन्टी वन थाउजेंड। तो प्रेफर हमेशा कोई सी एस सी करता है, दैट्स वाई रैंक इसमें थोड़ा कम रैंक चाहिए आपको, टॉप रैंक में चाहिए, ये थोड़े से पीछे रैंक में दस लाख तक अलाउड है। अब ई सी आएगा तो E C is better than triple E, rank से पता चलता है। अब काफ़ी लोग कॉलेज कंपैरिजन करते हैं, so we will compare college based on opening and closing rank. ठीक है, उड़ीसा स्टेट में जो भी कॉलेजेस आप बोल रहे हो ना, तो कौन सा ब्रांच किस कॉलेज का, कौन सा ब्रांच दूसरे कॉलेज का, अच्छे से कंपैरिजन हो पाएगा ओपनिंग क्लोजिंग से। ओके, क्योंकि यार I I T N I T में आपको पता है यार ओपनिंग क्लोजिंग रैंक बहुत कम चाहिए, मतलब मार्क्स बहुत ज़्यादा चाहिए, परसेंटेज ज़्यादा चाहिए। ओके इनफ, नेक्स्ट भेदभाव फिर शुरू करें थोड़ा सा एस सी एस टी का और जनरल का। उसके लिए हमें जाना पड़ेगा ई सी ई में। So now we are entering into E C E, और कुछ मैं कॉलम्स यहाँ पे बना लेता हूँ, rows. Okay so let me write E C E here, कुछ मैं यहाँ पे बना लेता हूँ एंड पहले मैं लिख लेता हूँ क्या क्या है। ई सी ई में सबसे पहले है उड़ीसा स्टेट, उसके बाद JEE Main, ई सी ई में ना, हम्म, इसको भी थोड़ा सा स्क्रॉल कर देते हैं। ओके सॉरी, पहले JEE Main है, JEE Main, फिर आउटसाइड उड़ीसा, ई सी ई में देख रहा हूँ ना, हाँ, फिर उड़ीसा, उड़ीसा स्टेट का कितना आ जाएगा इसी में, one two three four five six seven eight, आठ चाहिए हमें, one two three four five six seven eight. चलो एक और करके रखता हूँ, अगर चाहिए होगा तो चेंज कर लेंगे। तो सबसे पहले JEE Main की बात हो रही है, जनरल कैटेगरी की बात हो रही है, और यहाँ पे जेंडर न्यूट्रल रहेगा। तो JEE Main general category gender neutral और इसका ई सी ई का स्टार्टिंग रैंक JEE Main के ज़रिए से will be one lakh three thousand. Triple E से ये देखो JEE main forty five thousand. यार ये हाईलाइट को बंद कर देते ना, वरना फिर हम खुद पार्शियलिटी करेंगे ब्रांच में। हम्म, खैर ये हो गया। और इलेक्ट्रिकल का JEE main one lakh thirty two, ठीक है। तो मतलब सी एस सी, फिर ई सी ई, फिर ट्रिपल ई, फिर लास्ट में इंस्ट्रूमेंटेशन, इसी ऑर्डर में आएगा हमारा। मैंने लिखने में ऐसा किया है क्योंकि लिस्ट में उस ऑर्डर में था, बट ब्रांच प्रेफरेंस उस हिसाब से हो जाएगा। लास्ट को मैं कंपैरिजन बता दूंगा कौन से कॉलेज का किस सीक्वेंस में branch opening and closing rank है, so that will give you a good idea कि क्या आपको प्रेफर करना चाहिए टॉप में। ब्रांच तो प्रेफर वही करो यार जो कि आपके पसंद के लिए है, बट फिर भी अगर आप करना चाहो इस बेसिस में, रैंक के बेसिस में, तो वो भी हो जाएगा। पूरा प्रॉपर एनालिसिस होगा, वीडियो भले लंबा हो जाए। मुझे अभी पहला वीडियो बना रहा हूँ तो इसलिए पता चल रहा है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, बट नो मैटर, वीडियो अगर लंबा भी हो रहा है ना तो कंपैरिजन अच्छे से मिल रहा है आपको। आउटसाइड उड़ीसा, अब outside Odisha general gender neutral की बात करते हैं। Outside Odisha general general gender neutral, तो यहाँ पे the rank will be one lakh ninety seven thousand eight ninety seven opening rank, closing will be three lakh eighty four thousand two thirty. Cool. Outside Odisha general gender neutral. अब उड़ीसा स्टेट में आ जाते हैं। उड़ीसा स्टेट में सबसे पहले बात हो रही है यहाँ पे एस टी। ओके, यहाँ पे एक ही रैंक दिया जा रहा है, पता नहीं कितने सीट्स होंगे। तो एस टी, एस सी का भी होगा आगे शायद, इसी का एस सी का भी है। चलो मैं एस टी लिख लेता हूँ पहले। तो S T gender neutral, your rank will be ten lakh ninety one thousand one forty one, और ये भी सेम है, तो let me copy and paste this. Okay, next, ये ब्लैंक आ रहा है, कोई बात नहीं, तो यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, नो बॉर्डर्स, चलो ऑल गुड। एसटी की बात हो गई। अब एक्स सर्विस मैन की थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो एक्स सर्विस मैन में यहाँ पे भी एक ही रैंक है, ex service man gender neutral, rank is eleven lakh six seventy four और क्लोजिंग रैंक भी सेम है, तो I will copy and paste this. Next green card. For green card the gender neutral, it is gender neutral, opening rank, copy, I'll paste it, five lakh forty-two thousand and the closing rank eleven lakh twenty-eight thousand eight. अब ग्रीन कार्ड का हो गया, तो फिर ग्रीन कार्ड में फीमेल ओनली का भी आता है, तो green, green card female only, the opening rank, यहाँ पे एक ही रैंक है, ten lakh forty five thousand zero five two, same will be copied and pasted here. Green card हो गया, तो फिर अब जनरल वालों की बात करते हैं, उड़ीसा स्टेट के जनरल। तो general, gender neutral rank two lakh twenty eight thousand nine twenty three और क्लोजिंग रैंक हो जाएगा nine lakh twenty two thousand nine ninety seven. अब फिर ये हो गया जनरल वालों का। अब फीमेल ओनली की बात कर लेते हैं। General female only, the rank is two lakh forty five thousand, two lakh forty five thousand और same will be copied and pasted here. Okay, not same, here it is seven lakh thirty nine thousand two two nine, seven lakh thirty nine thousand two two nine. अब एस सी कैटेगरी बचा, एस सी कैटेगरी फिर लास्ट में टी एफ डब्ल्यू, तो ये ज़रूरत नहीं है हमें, ज़्यादा लिख लिया हमने। हाँ, तो S C category gender neutral, क्योंकि एस टी में भी जेंडर न्यूट्रल था, फीमेल के लिए नहीं था, तो S C gender neutral, it is one seat, one seat नहीं मतलब एक ही रैंक है, टेन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड। अब ये सेम है फोर एटी थ्री। नेक्स्ट एस सी हो गया तो टी एफ डब्ल्यू बचा है, तो यहाँ पे हम कर लेंगे टी एफ डब्ल्यू, इधर भी टी एफ डब्ल्यू, ये जेंडर न्यूट्रल टी एफ डब्ल्यू, और इसका रैंक बता देता हूँ, the rank is one lakh eighty one thousand, Odisha state के लिए है टी एफ डब्ल्यू, और closing rank three lakh thirty six thousand seven thirty six, three lakh thirty six thousand seven thirty six. Clear? ये हो जाने के बाद अभी हमारे पास एक आखिरी ब्रांच बचता है। What is the last branch? It is electronics and instrumentation engineering. This is the last branch. तो उसका हम बात कर लेते हैं।
One two three four five, पाँच चाहिए होगा हमें। तो ई आई ई इसको मैं खींच लेता हूँ पाँच। This one will be T F W. क्या क्या क्राइटेरिया है कैटेगरी से? JEE Main, आउटसाइड उड़ीसा, फिर Orissa state, Orissa state, Orissa state. तो JEE Main से ये general category, gender neutral, gender neutral. फिर हम्म, ये जनरल कैटेगरी, ये भी जनरल कैटेगरी, ये भी जनरल कैटेगरी, ये not general category, this is T F W category. तो पहले जो जनरल कैटेगरी जेंडर न्यूट्रल हो गया, फिर जेंडर न्यूट्रल, फिर जेंडर न्यूट्रल, फिर फीमेल ओनली, फिर gender neutral. These are the varieties. अब रैंक फटाफट भर लेते हैं इन सब का। तो ई आई ई हम बात कर रहे हैं, मैं आपको ब्रांच का फुल फॉर्म बता दूंगा, लास्ट में लिख लूँगा, ठीक है। Two lakh sixty nine thousand eighty is the opening, two lakh sixty nine thousand, और क्लोजिंग है eight lakh fourteen thousand one thirty five. Same उसी तरीके से आगे अगर नेक्स्ट वैल्यू की बात करें, this is for outside, uh, Odisha. यार उड़ीसा वालों के लिए तो बहुत पीछे रैंक लाओगे तो भी हो जाएगा, तो कौन ही प्रीफर करेगा, बहुत कम लोग प्रेफर करते हैं। तो हाँ, ये फाइव लाख हो गया और nine lakh forty six thousand seven seventy two. और नेक्स्ट की बात करें six lakh fifty thousand three sixty three और ten lakh thirty three thousand four ninety seven. Next this value nine lakh thirty thousand two forty eight और ये ninety nine, nine lakh ninety three thousand zero three three और लास्ट वाला five lakh fifty nine thousand five sixty six, बहुत सारे फाइव है यहाँ पे, और ये eight lakh forty two thousand five sixty two हो गया। तो वी फिल्ड इट कम्प्लीटली, जो भी ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक था सारा ब्रांच का हो गया। अब मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे द रियल डिफरेंस, कौन सा चूज़ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, किस बेसिस पे करे, वो सब मैं बताता हूँ ऑल बॉर्डर्स। तो देखो यार, हमें ना उड़ीसा स्टेट वालों के लिए सबसे पहले बात करते हैं। ये डेटा तो मिल गया, इससे एनालिसिस हमें करना है। तो एनालिसिस के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ C S C, what is C S C, ये दोनों को मैं ऐड करके चार बना लेता हूँ। I will merge this, merge this, merge this, merge this. तो चार ब्रांच है, C S C, computer, science and engineering, फिर triple E electrical and electronics engineering, ECE electronics and communication engineering. ठीक है, आ, एक काम करते हैं, हम तीन को मर्ज कर लेते हैं और फिर इसमें रहेगा लास्ट में E I E electronics and instrumentation engineering. हो गया। अब यार हमें कंपैरिजन करना है इन चारों का। तो इन चारों को कंपेयर करने के लिए मैं बता रहा हूँ, मिडिल पे ही रहने देते हैं। इन चारों को कंपेयर करने के लिए यार इनका जो उड़ीसा स्टेट वालों का है, Odisha state general, this one gender neutral, ये दोनों को मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ लेके पेस्ट करता हूँ। फिर मैं जाऊँगा electrical Odisha state general gender neutral का कहाँ है, जनरल जेंडर न्यूट्रल, ये ECE Odisha state general gender neutral, ये दो। हम्म, फिर EIE Odisha state gender neutral. तो ये चार हमारे पास रिकॉर्ड निकल के आ गए। अब ये चार के बेसिस पे हम कंपैरिजन करेंगे कि कौन से ब्रांच को सबसे पहले स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद। तो यार यहाँ पे पता चलता है कि इसका जो ओपनिंग रैंक है कम है। ओपनिंग रैंक अगर कम है तो फिर एडमिशन करने के लिए कंपटीशन ज़्यादा रहेगा, मार्क्स ज़्यादा चाहिए होंगे, तो सी एस ई टॉप में आता है। तो पहले सी एस ई, फिर उसके बाद देखो टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इसको अगर आप सॉर्ट भी करोगे ना, अगर मैं आपको स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट सॉर्ट भी करा दूं, ये तो सेम साइज़ के नहीं है इसलिए नहीं हो पा रहे। अगले बार से मैं इसको सॉर्ट अच्छे से करवा दूंगा। बट यार इसको हम क्या करेंगे, इसको डिलीट करेंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे, इसको डिलीट, इसको यहाँ पे पेस्ट, और फिर इसको यहाँ से डिलीट, यहाँ पे paste. So this is the proper order of branch जो कि प्रेफर किया जाता है। पहले सी एस ई, फिर ई सी ई, फिर ट्रिपल ई, फिर ई आई ई। ठीक है, क्योंकि ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक उसी हिसाब से है। अ, इसका यार इलेक्ट्रिकल का जो है ना क्लोजिंग रैंक थोड़ा सा पीछे है शायद, फिर से मैं वेरीफाई कर लेता हूँ क्या यह सही डेटा है। Electrical and electronics engineering Odisha state general gender neutral seven lakh twenty seven thousand, ये कहीं और का डेटा आ गया। Just a second, electrical Odisha state general gender neutral seven lakh twenty seven thousand, तो ये कहाँ गया डेटा, कहीं और से कॉपी हो गया आ गया। This will be the data, not for this, for this.
टेन लाख ट्वेंटी नाइन कहीं और का है, टेन लाख सेवेंटी नाइन, अच्छा तो यही था। Okay okay, outside, no no it was correct, correct, control Z, ten lakh seventeen thousand. E I का क्लोजिंग आउटसाइड के लिए ये है, सही है, बिल्कुल सब सही से लिखा गया है, ten lakh thirty three thousand correct. But ये ten lakh seventy nine thousand is like बहुत पीछे ना यार, दस लाख ग्यारह लाख रैंक के आसपास। So electrical Odisha state general ten lakh seventy nine thousand, correct, data बिल्कुल करेक्ट है जो भी मैंने लिखा हुआ है। So this is the order, this is the order जिस बेसिस पे प्रेफर किया जाता है कॉलेजेस। आई होप आपको समझ आया होगा कि किस बेसिस में आपको कॉलेज सेलेक्ट करना चाहिए। बाकी कॉलेजेस की भी आपको ऐसे चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताना। मैं हर रोज़ एक एक वीडियो ऐसे डालूंगा जहाँ पे कंपैरिजन होता रहेगा ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक का, कि अगर आपका कितना रैंक होता है opening rank closing rank percentile के हिसाब से मिल जाएगा रैंक, तो आप कंसिडर कर सकते हो, प्रेफर कर सकते हो एडमिशन लेने के लिए। छः लाख है तो यार ऑब्वियसली इसका क्लोजिंग के बराबर भी नहीं, उसका दुगना है, दुगना से भी ज़्यादा है, है ना। Got it. So thank you and, uh, और भी कोई फीडबैक होता है तो आप मुझे बताना यार, उस बेसिस में वीडियो को इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा। थर्टी एट मिनट का वीडियो होगा क्योंकि बहुत सारे ब्रांच है यहाँ पे और कंपैरिजन है। वी एस एस यू टी में तो और लंबा जाएगा video. So I will try to figure it out कि कैसे मैं डेटा पहले से लिख के रखूँ ताकि कंपैरिजन जो है वो आपके सामने कर सकूँ। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिए, चैनल पे पहली बार हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक keep learning, keep exploring, keep smiling. Thank you so much.